हालो बच्चों कैसे हैं आप सब लोग टायोप आप एकदम अच्छे होंगे तो जैसे कि नीट 2030 के एक्जाम हो गया है रिजल्ट भी आ गया है कुछ बच्चों को रिजल्ट बहुत अच्छा रहा है और कुछ बच्चों को रिजल्ट है वो 480, 500, 520, 540 का सपास रह चुका है तो बटा निराश होने की बिल्कों ज़रूरत नहीं है आपको के पहचानना है कि वो मिस्तेक्स जो आपने इस साल की है देखिए मैं अमिशा बिलीव करता हूं कि अगर किसी बच्चे के नंबर 500 से लेके और 560 के बीच में है तो वो बच्चे वही है जो रहा है जिसने हमव 50 या 500 का राउंट रहता है उनहीं मैं यहां डिसकस करने वाला हूं कि ऐसी कौन सी गलती आए जिने हम इस साल नहीं करेंगे तो नीट 2024 में एक बहतर स्कूर के साथ एक बहतर रिजल्ट को ला पाएंगे यहां मैं आज बात केवल फिजिक्स की नहीं करूंगा ध्यान मैं आपकी बात कर रहा हूं रैंक इनेंस करने की मैं चाहता हूं कि कैसे अप अपना स्कूर जो है वो 500 से जादा ला सकते हैं 600 की रेंज में ला सकते हैं क्योंकि जो बच्छा 530 540 ला रहा है विश्वास करिए कॉंसेप्स उसके अच्छे हैं बस कुछ मिस्टेक्स हैं जो को कर रहा है जिसे उसे अवोइड करना है और जो मैं आज आपके पास लेके आ रहा हूं उसका मेरे पास प्रूफ भी है बहुत सारे स्ट्रेंट्स ने ये फोलो किया है और पहले ही अटेम्ट में अच्छा स्कूर किया है आपको पता होगा विशाल मित्तल के बारे में जो पता का स्ट्रेंट था उसकी बात इसलिए की जाती है क्योंकि वह वाक़ी एक एवरेज स्ट्रेंट था जिसने एक सलेक्शन छीना है जिसने टीचर्स की बात को माना क्वेश्टन स्ट्रेंट्स को एक अलग लेवल पर जाकी किया और पहले ही अटेम्ट में बहुत पहला पॉइंट है होमवर्क होमवर्क का मिनिंग यह है कि जो भी आपको कॉंटेंट दिया जाता है यह सपोस्ट उम्हें ELP दी जाती है अच्छान अकेडमी ऑफलाइन में ELP देते हैं बच्चे को रेगुलरी प्रैक्टिस के लिए उसके अलावा हम मॉडियूल देते हैं तो हमवर्क का मतलब यह होता है कि उस हमवर्क को जो आपको दिया जा रहा है उसे आपको थ्रू आउट दा इयर करना है starting में क्या होता है कि जब initial days में हर को होंग करता है क्योंकि एक chapter दो chapter तीन chapter चल रहे होते हैं बच्चे के पास enough time होता है वो समय लगा लाकर आराम से अपना homework करता है important हमीशे बेटा है start करने के साथ साथ उसे continue करना होता है consistently से हमें homework करना है तो पहले जो point 10 मेरा जादा believe है वो यही है कि आपको जो homework करना है वो homework आपको not only in initial days पूरी साल भर आपको homework करना है इसके लिए एक ही line होती है कि रोज का काम रोज करो जो homework आपको मिलता है उसे आपको regularly without any leg हर दिन करना है second question practice देखिए question practice का मतलब बच्छा समझता है कि वर सर फिजिक्स की बात कर रहे होंगे नहीं यह ध्यान रखिए question practice का meaning है मैं लिखा है every subject हर subject में आपको questions लगाने है चाहिए वो biology हो biology के अंदर botany हो zoology हो chemistry हो physics हो आपके पास questions होने चाहिए आपको 50 से लेके 70 की बीच के आसपास questions daily करने चाहिए उससे क्या होता है कि आपकी thinking capacity बढ़ती है आप questions के क्योंकि आप ultimately देखेंगे तो जो NEET का paper है उसमें लगबग 15,000 से 16,000 words होते है जो आपको तीन घंटे 20 के अंदर पढ़ने औ और समझने और solve करने है तो यह जो आपकी reading habit है यह बढ़े की questions करने से इसलिए इस बात को बहुत important तरीके से ध्यान रखना कि question practice आपको करने है हर subject वे चाहिए वो bio, zoology हो, chemistry हो, physics हो या botany हो ठीक है next मैंने यह लिखा है regular 50 plus questions कि daily आप 50 से जादा questions कीजिए चाहिए वो आपकी ELPs के हो चाहिए वो module के हो चाहिए कोई और material आपके पास हो जो neat specific हो आप उससे practice कीजिए next move on करते है test paper analysis जिसमें मैंने लिखा है कि identify repetitive mistakes देगे बिटा आपका भी देखना कि जब आप test देते हैं तो उसमें जो mistakes आप करते हैं वो कुछ repetition की होती है जैसे वो माली जी आप physics भी question solve कर रहे हो अब मालोक किसी को cross multiply करना नहीं आ रहा है तो वो अब शरम की वज़े से अपने teacher से बात पूछता भी नहीं है कि सर मुझे calculation वाला पार्ट नहीं आ रहा और वो उसे बहुत casual लेता है और होता क्या है कि मैं exam होता है उसके दिन वही calculation उसके लिए एक तरीकी से घात बन जाती है उसे लगता है कि यार यह काश मैं पूछ लेता तो शायद यह question मेरा solve हो जाता मेरा कहने का मतलब है कि आपको हर बार अपने test paper देखना है और जो repeated mistake होती है जनरल यह कौन से mistakes होती है या तो यह conceptual होती है जहापर आपने कोई चीज रटी होई रहती है और आप दो options में confused हो रहते है या फिर यह होती है एक तरीके से calculation वाली mathematics वाली तो जनरल यह आपको यह चीज़े avoid करने का मन करता है लेकिन नहीं करनी है अपने teacher से पूछ नहीं है ताकि आपके questions है वो सही हो पाए और दूसरी बात मैंने लिखा है test paper analysis जिस system में आप पढ़ रहे होते हैं जिस coaching में आप पढ़ रहे होते हैं आज कल क्या है कि technique से या technology से हर जगे आपका paper पूरा analysis किया दाता है तो आपका पूरा test paper analysis होता है कौन से questions आपने गलत किये कौन से negative थे कौन से positive थे उससे seriously लेना है ताकि आपको पता रहे कि आपसे questions कौन से टाइप की गलत होते हैं यह वो theory वाले हैं या calculation वाले हैं तो यह बहुत ऐसे points है जिन पर ध्यान कम जाता है लेकिन सच्छा ही मानिए यह topics जो हैं यह जो points हैं यह आपके score को dip कर देते हैं तो इस प जान दखना है कि आप किस exam की तयारी कर रहे हो जर्रली बच्चे क्या करते हैं कि आएट वाले बच्चे की साथ रहते हैं जरूरी रहते हैं तो हम उनकी sheets लगाना शुरू कर देते हैं अब इससे क्या हो रहा है हम कीवल अपना समय बरबाद कर रहे हैं किसी भी subject में आपको PhD जरूरी चाहिए है जरूरी ग्यान चाहिए है जो हमारा selection कर रहे हैं तो इस बात को भी जान रखिए कि अपना फालतु चीजों में time waste ना करिए फालतु content पढ़ने में time waste मत कीजिए क्योंकि यह हमारे पास एक साल होता है उसमें हमारे पास समय भी कम है और content और बहुत जाद केमिस्ट्री में आप देख लिए इतियास पिछे तीन चार सालों में केवल NCRT ही पूछी जा रही है अब कही बच्चे बोलेंगे सर एक दो क्वेश्चेंस बाहर से आ रहे हैं एक दो क्वेश्चेंस के लिए भी अगर आपने पूरी NCRT पढ़ी है तो आप एटलिस उन्हें यह बात ध्यान रखेंगे कि ज्यान नहीं जरूरी ज्यान चाहिए नेक्स देखते हैं रिविजन स्ट्राइड़जी यह भी बहुत बढ़िया पॉइंट है जनरली बच्चे के साथ क्या होता है कि स्टार्टिंग में आपने किसी बैच में अडमेशन लिया और आपके पास अभी चार सब्जेक्ट में चल रही है एक टेस्ट दो टेस्ट में आप बहुत बढ़िया परफॉर्म करते हो आपके नमबर आरे 630 640 आप कॉंफिडेंट रहते हो परशानी कब आएगी जब टेस्ट तीन या टेस्ट चार आएगा अब हो गया सले बस जादा पीछे की ची कोई बैक का कोई भी टॉपिक है वो आपके टेस्ट में आ जाएगा ताकि आप रिविजिन कर पाए मैं इसे कहता हूं कि या तो आप वो स्ट्रेटिजी को फोलो कीजिए या आप अपनी खुद की स्ट्रेटिजी बनाई है एक ड्रॉप के बाद आपको यह आईडिया लग करना शुरू कीजिए ताइम को मैनेज तो आप को करना ही पड़ेगा ताइम मैनेज करना सीकिका कैसे जब अब रिविजिन की आदच डालेंगे हमें लगता है कि चाहर ट पांट चिल रहें लगाता हर करेंट पढ़ रहें तो प्ल पता है क्या होता है वापस लगेगे नहीं किया था और कई बच्चे बोलते सर मैं तो भूल जाता हूं अरे हर कोई भूलता है हमारे सर बोलते थे कि एक ही तरीका है चीजे याद रखने का वो क्या कि भूलने से पहले दुबारा पढ़ लो तो यही मैं आप लोगों को बोलूँगा जो लोग सेलेक्ट होने वो भ faith on system यह भी बहुत ही important एक factor होता है आज की scenario में जब मैं देखता हूं students को कि उन्हें अपने educators पे शिस्टम पे faith ही नहीं होता है मैं ऐसा नहीं कह रहा है कि teacher जो होता उसका role नहीं होता हम सब teacher से हम मानते है कि किसी भी competition में हमने त्यारी भी किये कि competition की में teacher का बहुत रोल होता है लेकिन केवर teacher का role नहीं होता यह चीज आपको समझनी होगी केवर बच्चों कंप्लेइन होते हैं सब्सक्राइब में को समझ में नहीं आया मेरा सब्सक्राइब हो गया पूरा सब्सक्राइब हो गया अरे ऐसे नहीं तुझे प्रैक्टिकल सोचना है कि अगर मान लेजे physics की बात करू फिजिक्स में भी अगर मान लेजे 45 questions है और तेरे 20 नमबर या 15, 16 या 20 नमबर ही कम हुए लेकिन तो उन 20 नमबर के चक्कर में अगर कहीं और जाएगा मैं तो online पढ़ लूगा कहीं और पढ़ लूगा आप अपने पूरा schedule बिगाड लोगे और उस schedule का result में क्या होता है ना आपके पार revision का time होता है और नहीं आपके पास अप प्रकार की कोई lag नहीं देंगे आप consistently पढ़ेंगे तो जो भी teacher आपको पढ़ा रहा हो किसी भी आप XYZ इंस्टिटूट में होंगे वो आपको उतना तो पढ़ा ही देगा कि आपका selection एक अच्छी rank से हो जाएगा तो प्यारे बच्चो मैं यही कहने चाहूंगा कि छोड़े पॉइंट्स को ध्यान रखिए ताकि अपना जो score है वो 500, 540, 580 से उपर पहुंचके 600 की लाइन में पहुंच पाए क्योंकि मैं आमेशा मानता हूं कि जिस बच्चे के 550 नमबर आते हैं वही बच्चा है जिसके नमबर 630, 640, 650 पहुंचेंगे क्योंकि हम सब average students हैं हम average students ही जो consistently लगाता perform करेंगे क्योंकि selection bulk में average students का ही होता है अगले किसी वीडियो में हम बात करेंगे physics के topics की भी physics की बात भी करेंगे ठीक है तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और इन punts को follow किजिए all the best